दोस्तों मुझे पता है जब मैंने अनाउंस किया था 14 डिसेंबर को, it's about a month or so, तब मैंने आप से बताया था कि मैं 10 साल के बाद Android से iPhone के उपर shift होने वाला हूँ. जी हाँ, इतने सारे लोगों को बहुत ज्यादा surprising लगा है ये बात, क्योंकि बहुत सारे वीडियो में अब तक मैं बात करता था सिर्फ Android के बारे में, and I always thought कि iPhone जो होता है, as a brand, जब आप खरीदते हो, तो you are paying much more and you are getting less. दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, कि पिछले एक महिने से जो मैं इस्तिमाल कर रहा हूँ, day in, day out, मेरा experience कैसे रहा? iPhone के साथ, iOS के साथ, और साथ में AirPods Pro के साथ भी, because these were with me continuously, और बहुत ज्यादा इस्तिमाल किया, उसके बाद में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ. लेकिन दोस्तों, मेरा experience बताने से पहले, अगर पहली बार हमारे चैनल पर आयो हो, तो subscribe करना मत भूलिये, bell icon बजाईए, all कीजे, ताकि हमारी वीडियो के सब notification आपको मिल जाए, जैसे हम वीडियो upload करते हैं. 10 साल दोस्तों, 10 साल जब आप कोई चीज इस्तमाल करते हो, तो you get so used to it, it is like your second nature. और जब shift करने की बारी आती है, किसी दूसरे नए चीज के ऊपर, थोड़ा time लगता है. And जब मैं iOS पे shift हुआ, तो मुझे लगा था थोड़ा ज्यादा time लगेगा, लेकिन ऐसे नहीं हुआ. Very, very surprising. Within a week's time, I was absolutely fluent with this. जिया, मुझे सब पता चल गया था. तो अगर मैं कहूं कि, usability के मामले में, या फिर आपको user experience के मामले में, learning curve के बारे में, iOS is much simpler. That is definitely there. चलिये, मैं हर रोज सुब़ 6 बजे उठता हूँ, और थोड़ा सा रन करता हूँ, about 5-6 किलोमेटर्स रन करता हूँ, table tennis वगेरे खेलता हूँ. और रन करते समय दोस्तों, यह जो चीज है, AirPods Pro, they were like God-given. जी हाँ, especially मैं इसके noise cancelling के बारे में बताऊंगा, active noise cancelling. जिसे भी मैंने दिखाया, जभी भी मैं active noise cancelling on करता हूँ, suddenly everything goes silent. It was amazing. In fact, flights वगेरे पर जाता हूँ, long flights पर जाता हूँ, international flights पर, तभी भी मैंने इसे इस्तेमाल किया, and it was really, मतलब मेरा जो जर्वनी था, it became much smoother. But एक चीज़, AirPods Pro के बारे मैं कहना चाहूँगा, वो जो quick connect होता है, that is absolutely phenomenal. मतलब मैंने बहुत सारे Bluetooth, earphones, earbuds इस्तेमाल किया, but this, that experience जो होता है, that is just extraordinary. मतलब जैसे डालो चालू हो जाता है, जब निकालो बंद हो जाता है, जैसे ही मैं इसे खोलता हूँ, तो नीचे से पॉप अप आ जाता है, कि इतना परसेंट बैटरी है, so ये छोटी-छोटी चीजे होती है, but that make a lot of difference. और दोस्तों, जाने आने के लिए, मैं कार का इस्तेमाल नहीं करता हूँ, मेरे जो bullet है, वो मैं इस्तेमाल करता हूँ, and every day, since I have got this, मैं ये डालता हूँ कान में, और जो भी phones वगेरे आते हैं, आराम से मैं सुनता हूँ, कितना भी traffic होने दो, कितना भी आवाज होने दो, easily I can talk, even while riding the bike. और हाँ दोस्तों, आपको एक बात बोल दूँ, जब गाड़ी पे इस्तेमाल करता हूँ, I use transparency mode, जहाँ पे बाहर से जो आवाज आ रहा है, जो important है drive करते समय, वो भी मुझे आता है, which helps a lot, मतलब मैं बात भी कर रहा हूँ, और बाकी का आवाज भी मुझे आ रहा है, दोस्तों, charging के बारे में बोल दूँ, और कितनी बैटरी जाती है, वैसे मेरा जो experience रहा है, बहुत ही अलग है, क्योंकि मेरे office पे desk के ऊपर wireless charger है, जैसे ही आता हूँ, मैं रख देता हूँ, तो continuously वो charge होता है, तो battery डाउन होने का सवाल ही नहीं है, आराम से कितना भी heavy usage हो, कभी भी मुझे कोई problem नहीं है, और अगर फुल चार्ज आपको 18W का जो फास्ट चार्जर उसके साथ करना है, तो कुछ आपको 1 hour 15 minutes, 1 hour 30 minutes लगेंगे, विच आइ तिंक इस क्वाइट डिसेंट, और हाँ दोस्तों, आपको एक बात बतानी है, मैं एक चीज करना भूल गया, फिंगर्पृंट सेंसर इस्टमाल करना, बिकास इस फेस इड एरी ताम यू उपन, इस जिस ओपन, मुझे उपर का लॉक दिखता है, जिया, मुझे वो ट्रांजिशन स्क्रीन पसंद नहीं है, मुझे वो आदत है कि जैसे देखना है, पूरी स्क्रीन, होम स्क्रीन जो है, वो आनी चाहिए, वो आती नहीं है, so that is one thing which I will say, लेकिन, it works every time and works like a charm, and it is very secure, कोई भी दूसरा चेहरा हो, मेरे जैसा हो, खुलेगा नहीं. चले हो, सो बात करते हैं, पर्फॉर्मेंस के बारे में, and let me tell you, यह वाला जो वेरियंट है, वो है, प्रो मैक्स, सबसे उपर वाला वेरियंट, 512GB वाला वेरियंट है, and it is gorgeous, जी हा, आप कुछ भी कीज़े, swipes, touches, feel, multiple apps open कीज़े, gaming कीज़े, I mean, कभी भी रुकता नहीं है, याद रखिये, Android, I have experienced it, जब आप फ्लैक्शिप वाला भी फोन लेते हो, top of the line फोन भी लेते हो, कभी न कभी आपको frozen screen वागेरे दिखती है, अगर network नहीं चल रहा है, तो दिखता है, but इसके मामले में, I'll tell you what, I have never experienced it, in fact, पिछले देड महिने से, मैंने इसे बंद भी नहीं, emails, making notes, replying to emails, जो यह typing वगेरे होता है, again, इसका जो खुद का keyboard है, थोड़ा time लगा मुझे used to होने के लिए, but once you're used to it, और अभी तो वो swipe वाला भी आ गया है, इसमें feature, जिसकी वज़े से, it was absolutely great, मैं videos बहुत shoot करता हूँ, notes लेता हूँ, वो भी बड़ी screen होने की वैसे, it was so much easier, screen के उपर से मैं एक बात बोलता हूँ आपको दोस्तों, जब मैं बाहर जाता था, sunlight में, harsh sunlight में भी outdoor shoot के लिए, तभी भी icons and जो text वगेरे हैं, इतने clearly दिखते थे, तो screen के मामले में दोस्तों, absolutely top notch, और दोस्तों, specifically आपको बताना चाहूँगा, जब मैं वीडियो वगेरे देखता हूँ, जो colors वगेरे दिखते हैं, punchy colors, beautiful, मतलब इतना अच्छा experience है, पूछिये मत, especially क्योंकि इसमें Dolby Vision आता है, audio के मामले में भी, it is quite loud, generally मैंने सुना था कि भई, iPhones में इतना loud audio नहीं होता है, लेकिन ऐसे मैंने तो feel नहीं किया, audio, multimedia, video, absolutely great, मतलब मेरे हिसाब से, nothing to complain about, लेकिन दोस्तों, switch होते समये, Android से इसके उपर, अगर Android से Android होना है, तो हजारों एप से, Google का खुद का backup है, जहां से आप आराम से सब apps वगरे, accounts हैं, आराम से आप shift कर पाओगे, बट जब iOS पे करना था, तो मुझे हर एक app, जो मेरे Android फोन पे थी, वो मुझे manually install करनी पड़ी, तो that was a big thing, मतलब जो shift करना, मुझे literally एक देड़ दिन लगे, महीने नहीं, एक देड़ दिन लगे, पूरे apps वगरे install करने के लिए, और एक बात आपको बोलना चाहूंगा, जो apps थे दोस्तों, वो Android के जैसे नहीं, आपने install बोल दिया, वो download करके install हो गया, ऐसे नहीं है, देर इस आ प्रोसेस, आप चूज कीजे, उसके बाद में दो बार आपको क्लिक करना होगा, ये side बाला बटन, तो बेसिकली वो authenticate करता है आपको, उसके बाद में वो install होता है, तो हमेशा अगर एक app install करना है, ये वो तो गो थूट प्रोसेस, लेकिन दोस्तों Android to iPhone मुश्किल है, लेकिन अगर iPhone to iPhone स्विच करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं, जिया, iCloud, iTunes पे सब बैक अप हो जाता है, नय iPhone आपने लिया, इमेजेटली आप डाउनलोड करके, इंस्टॉल होके, ये रेडी तो गो, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, if you are switching from iPhone to iPhone, Android to iPhone, not much. लेकिन इधर भी एक चीज़ कहना चाहूंगा, आइक्लाउड पे से 5GB स्टोरेज मिलता है आपको, तो बैट इस लेस, मतलब दो दिन में, I had exhausted 5GB स्टोरेज, तो बैट इस तो लेस. और दोस्तों, लोग कहते नहीं हैं, बात नहीं करते हैं इसके बारे में, लेकिन, it is an unwritten rule, कि जब आप iPhone कहरी करते हो, वो जो एक brand value होता है, वो clearly दिखता है, जहां पे भी मैं meeting को जाऊं, लोगों से मिल रहा हूं, immediately अगर उन्होंने phone देख लिया, तो ओ, iPhone, iPhone, ऐसे कहते हैं, तो वो जो एक brand value है, वो जो weightage है, वो definitely आपको मिलता है, and that definitely is worth some money. दोस्तों, ये सब चीजे तो हो गई, which were important, जी हां, जो मुझे आपको बोलनी थी, लेकिन पता है, मैं क्यों switch हुआ iPhone के उपर, वो आपका बहुत बड़ा सवाल था, इतने सारे लोगों ने e-mails बेजे, कि why did you switch? It was because of this. ये जो camera है, and video के मामले में, मुझे नहीं लगता है, कोई भी दूसरा phone इसके पास भी आता है, जब मैं video shoot कर रहा हूँ, and मैं expect कर रहा था कि अच्छा होगा, but in reality, जब मैंने इस्तेमाल किया, it was far better, especially stabilization, मतलब मैंने कुछ tech news किये हुए, इसके उपर hand held, और इतना stable आया, ऐसे लगा कि भाई, gimbal वगेरे इस्तेमाल कर रहा हूँ, और अगर आप colors के पास देखोगे, clarity के पास देखोगे, तो it was like shot with gimbal, shot with DSLR, ऐसे इसके videos आये, इन फैंट, लोगों ने कहा कि भाई, ये phone पे नहीं, ये DSLR पे ही है, इतना अच्छा footage आया हुआ है, plus in addition, जो size होता है video का, जब इसके उपर shoot करते है, it is very very small, मुझे बहुत ही surprising लगा, कि भाई, मैं 10 minute का shoot किया, generally अगर android पे करता हो, किसी भी दूसरे phone के ऊपर, तो कुछ 600-700 MB file size होता है, इसका कुछ hardly 150-200 MB हुआ, I really don't know how, but that is what it is, so that's a big advantage for me. तो दोस्तों, ये था मेरा experience, मतलब जो सबसे बड़ी-बड़ी चीजें, वैसे तो छोटी-चोटी चीजें, बहुत सारी हैं, बताने के बारे में, लेकिन मुझे आपको बताना था, कि what was my experience, और बहुत सारे लोगों नहीं ये भी पूचा, कि फिर से मैं iPhone से Android पे shift हूँगा, या नहीं, I really don't know, I don't want to, but मैं इस profession में हूँ, जहां पे आपको अगर review देना है, तो मुझे वो experience करना होगा, तो बहुत सारे phones मुझे इस्तिमाल करने होंगे, so I might shift, उसमें, I don't know, I will have to shift. लेकिन दोस्तों, एक बात आपसे मैं जरूर कहना चाहूँगा, एक देड़ महिने से मैं इस्तिमाल करना हूँ, I now understand, what iOS experience is, जो हम experience के बारे में बात करते हैं, जो हम privacy के बारे में बात करते हैं, जो हम security के बारे में बात करते हैं, iPhone just gives you that feel कि, हाँ, you are secure, you are safe, and user experience, जैसे मैंने पहले भी बताया, I don't want to repeat, it was just awesome. तो क्या मैं आपको suggest करूंगा, आपने switch करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, to be honest with you, अगर पैसे हैं, तो switch कीजिए, there are a lot of advantages, सवाल ही नहीं, वैसे दोस्तों, आपको एक बात बोल दू, Apple अब बहुत ही ज्यादा focus कर रहा है, India पे, and they are bringing in, मतलब जो एक या दो साल पुराने phones है, iPhone 8, iPhone 7, यह आपको अब 30, 40, 50,000 में भी मिल रहे हैं, तो you don't have to spend 80, 90,000, 1 lakh रुपी, दूसरे iPhones हैं, जो आप इस्तिमाल कर पाओगे, and they will give you the same experience, तो आपके उपर है, आपको switch करना है या नहीं, but एक बार आपने खरीद लिया iPhone, you are going to have a lot of fun, इतना मैं जरूर कहूँगा, और अच्छे इतनी सारी चीजे हैं, negatives भी हैं दोस्तों, जी हाँ, इसमें भी 3.5 mm jack नहीं है, सभी दीरे-दीरे सभी phones में निकल जाने वाले हैं, जो यूजर experience के बारे में बात करता हूँ, simplify करने के लिए ज्यादा steps होते हैं, और वो हर चीज करने के लिए अगर Android से आप compare करोगे, तो थोड़े ज्यादा steps लगते हैं, ज्यादा touches लगते हैं, तो वो slightly irritating है, because after all मैं इतना used to हो गया हूँ, तो वो एक चीज है, इतना याद रखिए, और सबसे बड़ी वाद दोस्तों, जब अगर आप Android से iPhone पे shift हो रहे हो, पहला एक हफता आपको मुश्किल जाएगा, इतना याद रखिए, बहुत time लगता है switch करने के लिए, और हाँ storage दोस्तों, चलिए मेरे इस पे 512GB storage है, तो मुझे cloud की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, सब कुछ मैं इसके उपर ही डालता हूँ, but if you are taking a 64GB variant वगेरे, and cloud पे आपको कुछ storage करना है, तो free सिर्फ 5GB है, तो इतना ज़रूर याद रखिए, वैसे दोस्तों, अगर iPhone के बारे में, या फिर मेरे iPhone के experience के बारे में, आपको कोई भी सवाल है, तो comment section में पूछना बिल्कुल मत बूलिएगा, चलिए उस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking,